टका-टक टिकट इटली की होगी और फटाफट राहुल गांधी पाँच तारीख को ही, हो सकता है चार तारीख की रात को ही, और इटली के लिए या घूमने के लिए, छुट्टियां मनाने के लिए रवाना हो जाए। पोल खुल गई है, अभी चार तारीख को पता लग जाएगा, शायद वो दिल्ली में रुकेंगे भी नहीं। कन्हैया कुमार नहीं बचा पाएंगे जमानत। केजरीवाल की बेशर्मी की हद।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Quick News और मैं हूं आपके साथ Dimple Bhardwaj। हमारे साथ मौजूद हैं दिल्ली भाजपा के कोषाध्यक्ष सतीश गर्ग जी। बात करते हैं सर, चुनाव लगभग चौरासी दिनों का रहा, चुनावी प्रचार लगातार चलता रहा, कैसा रहा चुनाव प्रचार?
बहुत ही अच्छा, और हमारे जितने भी प्रत्याशी थे उनको मौका मिला, उनको समय मिला इस बात के लिए कि वो नीचे जनता जनार्दन तक उतर सकें। और इसी का कारण था कि जो सभाएं या मीटिंग्स या लोगों से व्यक्तिगत मिलना सैकड़ों की संख्या में होना चाहिए था, उनकी संख्या हजारों में पहुंच गई। और निश्चित रूप से हमारे पार्टी के पूरे कार्यकर्ता बूथ लेवल पर भी नीचे घर घर तक पहुंच पाने में सफल रहे।
कोई मिस हैपनिंग की भी कोई खबर सामने आई इस दौरान? क्योंकि सात कैंडिडेट थे, लोकसभाएं बहुत बड़ी होती हैं, इस दौरान चुनाव प्रचार के दौरान कोई भी ऐसी मिस हैपनिंग की कोई खबर सामने आई?
उत्साह का माहौल था, उस उत्साह के माहौल में परमात्मा का सीधा सीधा आशीर्वाद बरस रहा था, प्रभु राम का जितना आशीर्वाद बरस रहा था, उसके कारण से हमारे सारे प्रत्याशी, सारे कार्यकर्ता बहुत ही अच्छे तरीके से इस चुनाव को निकाल कर ले गए हैं।
कांग्रेस की रैली के दौरान पटाखे जलाए गए, जिससे हमदर्द की फैक्ट्री में आग भी लगी, जिसके लिए चुनाव आयोग से शिकायत करके भाजपा ने कहा कि इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। क्या कहेंगे इस मुद्दे पर?
कांग्रेस संवेदनशील कार्यकर्ताओं की या नेताओं की पार्टी नहीं है। किसी को दर्द देना और दर्द देते देते उस दर्द की इंतहा कर देना, और उसका दर्द की इंतहा समझ सकते हैं कि दिल्ली के अंदर कन्हैया कुमार जैसे टुकड़े टुकड़े गैंग के व्यक्ति को उतारना, सनातन विरोधी उदित राज को उतारना, और इस हालत में है तो उनके लिए इस बात का कोई मायना नहीं है कि किसको क्या नुकसान हो रहा है, क्या नफ़ा हो रहा है। निश्चित रूप से उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था।
राहुल गांधी और मनोज झा ने ये बोला है कि प्रधानमंत्री मोदी को किसी मनोचिकित्सक की जरूरत है, क्या कहेंगे?
हाँ, ये बात तो ठीक है कि ऐसा कोई मनोचिकित्सक चाहिए कि इतनी ताकत से, मतलब उनके दिमाग पर, उनके काम पर रिसर्च करने वाला चाहिए कि एक व्यक्ति इतनी ताकत से पूरी दुनिया में अपना कैसे माहौल बना सकता है, भारत को इस हद तक कैसे ऊंचाई पर ले जा सकता है, पूरे देश की कनेक्टिविटी को कैसे कर सकता है। लेकिन जिस तरह का मनोचिकित्सक चाहते हैं उसके लिए राहुल गांधी को उसकी ज़रूरत है। लेकिन किसी दिमाग पर रिसर्च करना हो, इतनी ताकत, इतनी एनर्जी पर रिसर्च करना हो, तो निश्चित रूप से एक नहीं सैकड़ों मनोचिकित्सक मिलकर भी उस पर श्री नरेंद्र मोदी जी पर रिसर्च कर सकते हैं।
दिल्ली के अंदर क्योंकि चुनावी दौर के अंदर कई मामले ऐसे जो थे वो हाईलाइट हुए, जैसे हमने देखा कि कन्हैया कुमार का थप्पड़ कांड हाईलाइट हुआ, इसके अलावा स्वाति मालीवाल के साथ सीएमओ के अंदर जो घटना हुई वो सामने आई, इसके अलावा जो केजरीवाल हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री वो जेल गए और दो तारीख को फिर से जेल जाना उनका तय है। इन सब घटनाओं का दिल्ली की जनता पर क्या असर पड़ने वाला है?
पोल खुल गई है। वास्तव में कन्हैया कुमार के बारे में तो खैर हो सकता है उसने जिस तरह से पहले केजरीवाल करते थे, खुद थप्पड़ पड़वा कर प्रसिद्धि पाना चाहते थे, लेकिन इसमें भी वो कोई सफल नहीं हुए। लोगों ने उसको इस बात को, कन्हैया कुमार को कोई कैंडिडेट मानने को तैयार नहीं है। जिसको कैंडिडेट ही मानने को कोई तैयार नहीं तो उससे कोई क्या तो सफल होगा और क्या नहीं सफल होगा।
लेकिन सर कन्हैया कुमार तो कह रहे हैं मैं जीत रहा हूं और प्रचंड बहुमत से जीत रहा हूं।
<laughs> अभी चार तारीख को पता लग जाएगा, शायद वो दिल्ली में रुकेंगे भी नहीं, क्योंकि शायद मुझे लगता है कि जमानत नहीं बचा पाएंगे। ऐसा जो हमारा फीडबैक है, कन्हैया कुमार नहीं बचा पाएंगे जमानत।
नहीं बचा पाएंगे। स्वाति मालीवाल वाले केस में क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि बर्बरता तो जो है वो अब, क्योंकि उन्होंने अपनी चुप्पी भी थोड़ी तोड़ी है स्वाति मालीवाल ने, पूरे दस दिन के बाद उन्होंने अपने साथ जो घटनाएं हुई हैं उसके बारे में बताया है, क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर?
केजरीवाल की बेशर्मी की हद और लास्ट में माता पिता को औजार बनाकर जिस तरीके से उन्होंने कर्म किया है, वास्तव में बड़ा खतरनाक है, लेकिन दिल्ली की जनता सब जानती है।
भाजपा लगातार इस बात पर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी को घेर रही थी कि राहुल गांधी कैसे झाड़ू का बटन दबाएंगे और जो केजरीवाल है कैसे जो हाथ का बटन है वो दबाएंगे, लेकिन वो तो कह रहे हैं हम एक दूसरे का समर्थन कर रहे हैं तो बटन भी दबाएंगे।
हाँ, दबा सकते हैं, बेशर्म लोग हैं। और ये वही केजरीवाल है जो पानी पी पी कर शीला दीक्षित को, सोनिया गांधी को, राहुल गांधी को रोड पर खड़े होकर कह रहे थे बेईमान बेईमान बेईमान, जेल में डाल देना चाहिए, छूट नहीं जाना चाहिए। लेकिन राहुल गांधी ने आज बदला लिया। उन्होंने कहा है पंजाब में कि बताइए केजरीवाल को कैसे छोड़ दिया गया। कह रहे हैं, लेकिन बेशर्म लोग हैं, नहीं दबाएंगे ये मैं पक्का जानता हूँ। नोटा पर वोट डालेंगे ये भी मैं पक्का जानता हूँ। लेकिन अब जनता जनार्दन के बीच में गलत या सही समझौता कर लिया, कुछ तो कहना बनता है, इसलिए वो कह रहे हैं।
राहुल गांधी जब भी सभा कर रहे हैं तो कई, कई सभाओं में उनको ये भी कहता हुआ देखा गया कि आ, मैं, मैं से आप वो चीज बुलवा सकते हो जो आपको प्रधानमंत्री मोदी से बुलवानी है, जो शब्द मैं बोलूंगा वो अपनी अगली सभा में मेरे शब्दों का इस्तेमाल करेंगे।
जिसके शब्दों का कोई मोल ना हो, ऐसे राहुल गांधी हैं। उन्होंने चलते चलते अपनी मानसिकता बता दी। उन्होंने ये बता दिया कि मेरी दादी नानी के ज़माने से और हम जो है एस सी एस टी का हक मारते आए हैं। ऐसे राहुल गांधी से आप क्या अपेक्षा करेंगे? वो ये भी बताने वाले थोड़े दिनों में, हाँ, कि मेरे पिताजी ने रा, राजीव गांधी ने ये कहा था कि साहब सौ रुपये भेजते हैं तो पंद्रह मिलते हैं, पिचासी इनका परिवार और इनके द्वारा बनाई गई सरकारें खाती रही हैं। उसका सब चीज़ों का उनको बेचारा अभी बचपना उनका गया नहीं है और धीरे धीरे अति उत्साह में कुछ सच्चाइयाँ जो कांग्रेस ने की हैं, जिसके कारण से आज देश इस बर्बादी के कगार पर पहुंच रहा था और माइनॉरिटी का जो भी ये हमारे जो लोग हैं, इसका अर्थ है अल्प अनुसूचित जाति का जो और ओबीसी का जो हक मारा जा रहा था, वो सारा का सारा उनके मुंह से सच्चाई उगलवा गया है। परंतु नरेंद्र मोदी ने कहा है कि किसी का हक नहीं मारा जाएगा, किसी भी कीमत को माइनॉरिटी को इन ओबीसी समुदाय का या एससी एससी का रिजर्वेशन ट्रांसफ़र नहीं होने देंगे। दर्द आ रहा है राहुल गांधी का, इसलिए वो ध्यान आ रहा है।
लगातार हम देख पा रहे हैं कि जब राहुल गांधी रैली करते हैं तो बोल रहे ठकाटक ठकाटक ठकाटक, जो बटन दबेगा वो पंजे का दबेगा और गठबंधन जीतेगा।
ये कहा कि टका-टक टिकट इटली की होगी और फटाफट राहुल गांधी 5 तारीख को ही, हो सकता है 4 तारीख की रात को ही, और इटली के लिए या घूमने के लिए, छुट्टियां मनाने के लिए रवाना हो जाए।
ये थे सतीश गर्ग जो दिल्ली भाजपा के कोषाध्यक्ष हैं, उन्होंने तमाम जो मसले चल रहे हैं देश भर में उस पर अपनी राय रखी है। ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रहिए Quick News के साथ। नमस्कार।